प्रत्यक्ष में जो समर्थ मिलता है प्रत्यक्ष में जो गुरु मिलता है वो शास्त्रत सम्मुख जो लोग है उसी को मिल सकता है उसी को पहचान होते हैं उसकी पहचान यह है देखो बहुत मनुश्य रूप में दिखते हुए भी गुरु में और एक साधरन व्यक्ति के जीवन में इतना बड़ा बैद होता है कि लोग निरंतर बैद चाहते हैं हम सबसे अलग दिखे हम सबसे हट कर दिखे हम लोग निरंतर बैद चाहते हैं और गुरु निरंतर अभेद चाहता है लोग जेशे हैं वेशे बने रहना चाहिए जो आदत हो गई जिस प्रकार का आपका जीवन जो सभाव बन गया आप उसी में कैद रहना चाहोगे कि हमको तो बस ऐसा ही पसंद है जो प्रतिवर्श हम करते हैं जो बचपन से हम करते आए हैं हमको वही पसंद है जबकि गुरुत्व जो है वो निरंतर परिवर्टन सील होता है उसमें बदलाव होता है शिश्यों में जब तक गुरुत्व की जियोत नहीं है तब तक शिश्य जो है जो प्रता जो बात साब वैसा का वैसा रखना चाहता है जबकि गुरुत्व निरंतर विक्सीत होता है और उसका निरंतर विकास होता रहता है इसलिए वो नित्य नया कुछ अलाग, कुछ अलाग, कुछ उसमें बदलाव होता है और एक गर्भीत इशारा अब लोगों को दू कि जो निरंतर भीतर से विक्सीत है उसके वहवार में बदलाव निरंतर होता है उस बदलाव से उसको डरने की कोई आवश्यक्ता नहीं है जो व्यक्ति वीवेक सिद्ध हो वीवेक संपन हो उसको डरने की कोई आवश्यक्ता है जिसको अपने अस्तित्व की चिनता है जिसको अपने अस्तित्व की चिंता है गुरु द्वार में उसका अस्तित्व की खतम होने की संभावना है लेकिन जिसको अपने अस्तित्व की चिंता नहीं है उसके अस्तित्व का ख्याल स्वयम गुरु रखता है उसका अस्तित्व बना रहता है जिसको अपने अस्तित्व की परवाना हो बदलाओ जो होता है, उसमें कभी year न सोचो, कि हमारे अस्तित्व का क्या होगा क्योंकि गुरु स्वय्म आपके अस्तित्व को सुरक्षीद रखता उसको उसको वो आज नहीं आने वो स्वय्म उसको सुरुक्षित रखेगा जो विवेक शंपन रहें गए उसको बदलाओ में क्या होता है आप ये समझो बदलाओ में क्या होता है स्टांडर्ड बदलता है बदलाओ जो होता है कोई बात में कोई व्यवस्था में तो उसमें अस्तित्व किसी का खतम नहीं होता standard बदलता है जो पांचवे में है वो छटवे माता है जो छटवे में है वो साथवे माता है उसका स्तर बदलता है उसकी कक्षा बदलती है लेकिन परिवरतन स्वयम गुरु जब करे तब चिनता न करे 성공 उसमें आपका standard उपर आ जाएगा क्योंकि सामन तो है मनुष्य की जो प्रकृती है जो सुभाओ है वो वैशा का वैशा रहना चाहता है जबकि गुरु निरंतर विक्षीत होता है और निरंतर विक्षीत होता है तो उसमें बहुत बदलाव होता है लेकिन वो सुरक्षी रख लेता है जहां विवेग है गुरु और शिष का जो सम्मंद है वो अलवकिक होता है और अलवकिक होने के कारण अटूट होता है जिसमें लवकिकता है जिसमें भहुतिकता है वो तूटता है जिसमें अलव किकता है वो अचूट हो जाता है कोई पवित्र स्थान से कोई धर्म स्थान से कोई महपरूश से यदि आप जुड़े हैं तो वहाँ आप तूटोगे या अचूट रहोगे या आपको जानना है तो आप जान सकता है कैसे आपको शुरुआत देखने पड़ेगे कोई मंदीर से कोई आश्रम के से कोई संत से कहीं से आप जुड़े हैं तो आप जो जुड़े हैं उसकी जड़ को देखो उसकी शुरुआत को देखो यदि आपका उस व्यक्ति से उस संत से उस दर्मस्थान से उस मंदीर से यदि आपका संबंद जो है वो आपके संबंद की शुरुवात जो है वो यदि आकरसन से हुई है तो समझ लो संबंद थाई नहीं तो फिर रहेगा कैसे कुछ लोगों के संबंद की शुरुवात ऐसी है कि बड़ा आश्रम देख लिया तो संबंद बना लेते हैं कि इससे कोई लाब हो जाएगा हमारी पहचान हो जाएगी इसलिए जुड़ जाता है कुछ लोग संद का कोई नाम बड़ा हो जाता है तो फिर उसके साथ जुड़ जाता है कि बड़ा नाम जिसका है उसके साथ जुड़ जा लाब हो जाएगा पहुतिक लाब हो जाएगा तो बड़ा नाम देख करके आप जुड़े हैं तो यह समझ लो आपका उसका संबंद अलव किक था ही नहीं और जिसमें अलव किकता नहीं है तो उसका कोई अस्तित्व नहीं है आप जानते हैं कभी-कभी आप यह समझते हैं कि मेरे भाई के साथ मेरा संबंद था अप लेकिन अब नहीं है था ही नहीं था ही नहीं आप जाते आते थे उसके चाईपाने खराब कर देते उसका टाइम लेते थे था ही कहां पवित्र स्थान से कोई पवित्र व्यक्ति से आपके शंबंध की शुरुआत आप लोग द्यान से सुन रहे हैं जो भी हिंदी गुजराते गड़बड है सब लोग समझ रहे हैं आपके शंबंध की शुरुआत जो है आपकी नीव जो है वो निवियने होनी चाहिए कि बड़ा नाम है चलो जुड़ जाओ पैसा ज्यादा है जुड़ जाओ आस्रम बड़ा है चलो लग जाओ आपके संबंद की शुरुवात बहुतिकता नहीं है आपके संबंद की शुरुवात यदि अलवकिता है आकरशन से आप जुड़े हैं तो जुड़े ही नहीं है जब संबंद ही नहीं है तो अस्तित्व का कोई सवाल नहीं है भावतिक वस्तूओं से प्रभावीत होकर के जो लोग जुड़े नहीं है, لेकिन कोई स्थान से कोई संत से उनके वेराग को देखकर जो लोग जुड़े हैं उसका अस्तित वो उपर वाला भी नहीं मिता है